हेलो फ्रेंड्स, आज हम सॉल्व करेंगे chapter number six, chapter number six जिसका नाम है Bar Graph, जिसका नाम है Bar Graphs। ठीक है, इसके अंदर का आज हम देखेंगे practice set number eighteen, practice set number eighteen को आज हम सॉल्व करेंगे। ठीक है, तो practice set number eighteen में हमें ये देखो क्वेश्चन दिया गया है, तो चलो हम क्वेश्चन पढ़ लेते हैं। This bar graph show the temperature in degree Celsius in different cities on a certain day in a February. Observe the graph and answer the question. ठीक है, तो अपने को क्या दिया गया है, देखो ये इसे बोलते हैं हम Bar Graph बोलते हैं। देखो इसे हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, इसे हम बोलते हैं वाई एक्सिस। एक्स एक्सिस पे हमें क्या दिया गया है, सिटीज, मतलब ये कुछ सिटीज के नाम है जो हमें एक्स एक्सिस पे बताए गए हैं। और ये देखो इसे बोलता है, बोला जाता है वाई एक्सिस। तो वाई एक्सिस क्या डिनोट कर रहा है, टेम्परेचर। ठीक है, क्या डिनोट कर रहा है, टेम्परेचर। एक्स एक्सिस हमें बता रहा है कि ये सिटी, सिटी है और ये रहा है कि ये टेम्परेचर है। ठीक है, और ये अपना क्या है, वाई एक्सिस है। ये क्या है अपना वाई एक्सिस। वाई एक्सिस किसको डिनोट कर रहा है, टेम्परेचर को डिनोट कर रहा है। तो अपने को एक्स एक्सिस पे सिटीज बताए गए हैं और इसी के बिहाफ पे ये वाई एक्सिस पे टेम्परेचर बताया गया है। तो इसका मतलब क्या है कि जो पंचगनी में कितना टेम्परेचर है वो आप इधर देख के बता लीजिए, फिर पुणे पे कितना टेम्परेचर है वो है, फिर चंद्रपुर है, फिर माथेरान है, फिर नासिक है। तो अपने को कुछ सिटीज के नाम दिए गए हैं और उसका टेम्परेचर बताया गया है। और देखो स्केल कभी भी किसी भी ग्राफ में स्केल बहुत इंपॉर्टेंट होता है, तो इसे क्या बोला जाता है, स्केल बोला जाता है, जो कि हम ग्राफ बुक के यहाँ पर लिखते हैं। तो स्केल पे देखो क्या बोला गया है, on Y axis one unit is equal to five degree Celsius. तो ये जो अपना ये, ये अपना जो ये होता है ना ग्राफ, तो इसका एक बॉक्स कितने सेंटीमीटर का होता है, एक एक सेंटीमीटर का होता है चारों जगह से। तो ये भी वन सेंटीमीटर, ये भी वन सेंटीमीटर, ये भी वन सेंटीमीटर, मतलब आप स-, हर जगह से लेंथ निकालोगे तो इसका वन सेंटीमीटर होगा। तो ये बोल रहा है कि वन यूनिट मतलब एक यूनिट कितने डिग्री के बराबर है, पाँच डिग्री सेल्सियस के बराबर है। तो अगर हम जीरो से काउंट करेंगे तो जीरो से फाइव मतलब कितना डिग्री हुआ, फाइव डिग्री हुआ। फिर ten degree, fifteen degree, twenty degree, twenty five degree, thirty और थर्टी फाइव डिग्री। तो इसका मतलब क्या है कि एक यून-, एक यूनिट मतलब एक सेंटीमीटर कितने के बराबर है, अपने फाइव डिग्री के बराबर है। I hope आपको एक्स एक्सिस और वाई एक्सिस समझ में गया, समझ में आ गया रहेगा। अब चलो हम इसमें क्या करते हैं, और अपने को क्या बताया गया कि ये फरवरी महीने का आपको, अ, ग्राफ बताया गया है। तो अपने को ये क्वेश्चन पूछे गए हैं, आपको इसका आंसर बताना है। तो ये लोग पहला क्वेश्चन क्या पूछते हैं, what did is, uh, what, uh, data is show on the vertical and horizontal line. ठीक है, तो अपने को पूछा गया है कि वर्टिकल और हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्या पूछा है। तो देखो ये एक्स एक्सिस कैसे है, टेढ़ी है, टेढ़ी लाइन मतलब क्या होती है, हॉरिजॉन्टल, और जो खड़ी लाइन होती है उसे हम बोलते हैं वर्टिकल। तो एक्स एक्सिस किस चीज को डिनोट कर रहा है, एक्स एक्सिस अपना क्या डिनोट कर रहा है, नेम ऑफ सिटीज। तो वही पूछा गया कि what data shown on vertical, एंड हॉरिजॉन्टल। तो वर्टिकल पे क्या बताया गया है हमें? टेम्परेचर बताया गया है। तो सबसे पहले हम वर्टिकल का लिख लेते हैं, फिर हॉरिजॉन्टल का लिख लेंगे। तो वर्टिकल क्या डिनोट कर रहा है इस ग्राफ में? वर्टिकल अपने को डिनोट कर रहा है टेम्परेचर के बारे में। तो चलो हम पहले का आंसर एकदम अच्छे से लिख लेते हैं। तो यहाँ पर आप फर्स्ट लिख के आंसर लिख देना कि the temperature of the city are shown on the vertical line. ठीक है, मतलब ये जो अपना वर्टिकल लाइन, मतलब वर्टिकल लाइन मतलब क्या हो गया अपना वाई एक्सिस। तो वाई एक्सिस क्या डिनोट कर रहा है कि ये टेम्परेचर शो कर रहा है, किसका? सिटी का। तो आप इधर लिख देना कि the temperature of cities are shown on the vertical line. ठीक है, और अपना हॉरिजॉन्टल लाइन क्या शो कर रहा है वो भी बता। तो हॉरिजॉन्टल लाइन क्या डिनोट कर रहा है? सिटीज का। तो इधर लिख देना the name of the cities are shown on the horizontal, horizontal line. ठीक है, ये था अपना क्वेश्चन नंबर वन का आंसर। ठीक है, हमें देखो ये ग्राफ दिया गया है और हमें पाँच क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो आपको ये ग्राफ को देख के आपको क्वेश्चन आपको बताना है। तो पहला क्वेश्चन क्या बोला गया था आपको कि what data shown in the vertical and horizontal line. तो वर्टिकल लाइन मतलब वाई एक्सिस मतलब खड़ी लाइन, और जो टेढ़ी लाइन होती है उसे हम हॉरिजॉन्टल बोलते हैं। तो आपको वर्टिकल लाइन में क्या बताया गया है? वर्टिकल लाइन में हमें टेम्परेचर के बारे में बताया गया है। तो हम बोल सकते हैं कि the temperature of the city shown in the vertical line, और हॉरिजॉन्टल लाइन में क्या बताया गया? Cities. The name of the city shown on the vertical line. I hope आपको क्वेश्चन नंबर वन अच्छे से समझा रहेगा। अब हम क्वेश्चन नंबर टू को देख लेते हैं। तो क्वेश्चन नंबर टू हमें पूछा गया है which city had the highest temperature. तो देखो सबसे पहले अपना कौन सा सिटी है? पंचगनी है, फिर पुणे है, फिर चंद्रपुर है, फिर माथेरन है, फिर नासिक है। तो देखो आपको सबसे ज्यादा ग्राफ किसका दिख रहा है, मतलब Bar Graph किसका सबसे ज्यादा दिख रहा है? देखो ये चंद्रपुर का। ठीक है ना, देखो ये, ये कहाँ तक गया है? थर्टी फाइव। और क्या पूछा है कि ऐसा कौन सा सिटी है जिसका एकदम मैक्सिमम टेम्परेचर है, मतलब क्या बोल रहा है, हाईएस्ट टेम्परेचर है। तो ये सब में ये जितने भी पाँच सिटी इसमें से सबसे हाईएस्ट टेम्परेचर किस सिटी का दिख रहा है आपको? ये दिख रहा है अपने को चंद्रपुर का। कितना डिग्री है वो? थर्टी फाइव। तो हम लिख देंगे कि खाली सिटी का नाम पूछा है ना, which city had, तो which city है ये? चंद्रपुर। तो आप चलो इसका फाइनल आंसर लिख लेते हैं हम। आंसर नंबर टू का आ जाएगा Chandrapur had the highest temperature, ठीक है, इसका आंसर आ जाएगा। क्या आंसर आ जाएगा इसका? Chandrapur had the highest temperature, ठीक है। ये था अपना क्वेश्चन नंबर टू का आंसर। आपको देख के बताने का था कि कौन सी सिटी का ज्यादा टेम्परेचर है, तो हमने लिख दिया कि Chandrapur had the highest temperature, ठीक है। अब हम देख लेते हैं क्वेश्चन नंबर थ्री अपना। क्वेश्चन नंबर थ्री क्या बोला गया है, which city has a equal maximum temperature. तो आपको, अ, सिटी के नाम पूछे गए कि जो सिटी का इक्वल टेम्परेचर हो। तो देखो कौन से कौन से सिटी का अपने को इक्वल टेम्परेचर दिख रहा है। ये देखो, एक तो पंचगनी और माथेरन। देखो पंचगनी और माथेरन का दोनों का टेम्परेचर कितना है, ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव है। और पुणे और नासिक का भी टेम्परेचर देखो सेम ही है, थर्टी थर्टी है। तो वही पूछा गया, तो इसका आंसर क्या आना चाहिए अपना, दो, दो, दो आंसर आएगा इसका। एक तो पंचगनी एंड माथेरन और एक आ जाएगा पुणे एंड नासिक, वही पूछा गया है। Which city has had equal maximum temperature, क्या चाहिए, इक्वल चाहिए, इक्वल भी रहना चाहिए और मैक्सिमम भी रहना चाहिए, ठीक है। तो इक्वल मैक्सिमम किसका है, ठीक है, ये दोनों, ये दोनों का आएगा। तो इसका कैसे लिखोगे आप सबसे पहले, तो यहाँ पर लिख देना आप cities having equal maximum temperature where, first क्या आ जाएगा अपना, पंचगनी और माथेरन, ठीक है। तो प-, पहला क्या आ जाएगा अपना आंसर, एक तो पंचगनी, पंचगनी एंड माथेरन, हाँ, पंचगनी एंड माथेरन। तो इन लोगों का टेम्परेचर कितना है, ट्वेंटी फाइव डिग्री, तो आप ब्रैकेट में ट्वेंटी फाइव डिग्री लिख दो। तो city having maximum and, uh, equal and maximum temperature were Panchgani and Matheran, और इसी में आप ऐसे पॉइंट टू बना के लिख देना कौन सा दो और सिटी है, पुणे और नासिक, पुणे एंड नासिक, ठीक है। इनका टेम्परेचर कितना है अपना, थर्टी, ये भी अपन लिख दिए। आई होप आपको क्वेश्चन नंबर थ्री भी एकदम अच्छे से समझा रहेगा, ठीक है। अब हम क्वेश्चन नंबर फोर देख लेते हैं। क्वेश्चन नंबर फोर को बोला गया है हमें which city has a maximum temperature of thirty degree Celsius. तो आप देखो सब में से कौन सा सिटी है जिसका थर्टी डिग्री सेल्सियस है, तो अपने को तो दो सिटी दिख रहा है थर्टी डिग्री वाले, कौन सा, एक तो पुणे दिख रहा है, पुणे दिख रहा है और एक नासिक दिख रहा है। तो इसका आंसर क्या आ जाएगा, दो आंसर आ जाएंगे इसके। Which city has a maximum temperature of thirty degree, तो इसका भी आंसर आएगा पुणे एंड नासिक। तो क्वेश्चन नंबर फोर का क्या आंसर आ जाएगा, क्वेश्चन नंबर फोर का आंसर आ जाएगा Pune and Nashik had the maximum temperature of 30 degree Celsius. और ये अपना लास्ट का क्वेश्चन हम देख लेते हैं। लास्ट का क्वेश्चन अपना फिफ्थ क्वेश्चन है। तो फिफ्थ क्वेश्चन क्या बोला गया है, what is the difference between the maximum temperature and, uh, sorry, what is the difference between maximum temperature of Panchgani and Chandrapur. तो पंचगनी और चंद्रपुर के बीच में अपने को डिफरेंस पूछा गया। डिफरेंस का मतलब क्या होता है, अंतर। तो अपने को दो सिटी के नाम दिए गए हैं और दोनों के बीच में कितने टेम्परेचर का अंतर है, मतलब कितने टेम्परेचर का डिफरेंस है वो अपने को पूछा गया है। तो डिफरेंस का मतलब क्या रहेगा, हमें माइनस करना पड़ेगा। मतलब समझ लो मैं बोलता हूँ कि अपना एक सिटी में 20 डिग्री है और दूसरी सिटी में 15 डिग्री है, तो डिफरेंस कितने का हुआ, तो हम क्या करेंगे 20 माइनस 15 कर देंगे, तो अपने को आंसर आ जाएगा 5। तो 5 का मतलब क्या हो जाएगा कि अपने को वही डिफरेंस पूछा गया है कि क्या आ जाएगा। तो चलो देखो हम देखते हैं what is the difference between, between the maximum temperature of Panchgani. तो पहला क्या है पंचगनी और दूसरा क्या है अपने को चंद्रपुर। चंद्रपुर कौन सा है, ये रहा है। तो देखो अपने को डिफरेंस पूछा गया, तो चंद्रपुर में कितना टेम्परेचर है, 35 है, और पंचगनी में कितना टेम्परेचर है, 25। तो 35 माइनस 25 करोगे तो कितना आ जाएगा आंसर, अपने को आंसर आ जाएगा 10 डिग्री। तो अपने को क्या आंसर आ जाएगा, 10 डिग्री। तो दोनों, दोनों जो भी सिटी है वो दोनों सिटी में क्या है, कितना डिग्री का अपने को डिफरेंस दिख रहा है, 10 डिग्री का। तो इसे हम कैसे लिखेंगे, तो चलो हम इसको लिख लेते हैं फटाफट। The maximum temperature of Panchgani was 25 degree Celsius. ठीक है, पहला अपना कौन सा था, पंचगनी, तो पंचगनी का हम लिख लिया 25 डिग्री सेल्सियस है। और वापस the maximum temperature of Chandrapur was 35 degree Celsius. ठीक है, तो हमने दोनों टे-, दोनों सिटीज का क्या लिख लिया, हमने टेम्परेचर लिख लिया। ठीक है, तो हमने टेम्परेचर लिख लिए कि the maximum temperature of Panchgani was 25 degree Celsius and the maximum temperature of Chandrapur was 35 degree Celsius. अब डिफरेंस का मतलब क्या रहेगा, दोनों क्या हमें सब्ट्रैक्ट करना पड़ेगा। तो हम क्या करेंगे, चंद्रपुर में से, अ, पंचगनी को माइनस कर देंगे। तो हम क्या लिखेंगे, देयरफॉर, देयरफॉर द डिफरेंस, कभी भी डिफरेंस का मतलब क्या होता है, अंतर। तो डिफरेंस निकालने के लिए क्या किया जाता है, माइनस किया जाता है। तो हम क्या लिखेंगे, the difference in the temperature of these two cities was 35 degree Celsius. देखो एक टेम्परेचर क्या है 35 डिग्री सेल्सियस और एक कितना है 25 डिग्री सेल्सियस। तो 35 डिग्री सेल्सियस माइनस 25 डिग्री सेल्सियस कितना आ जाएगा 10 डिग्री सेल्सियस। तो कितना आंसर आएगा 10 डिग्री सेल्सियस। ठीक है, तो आप लिख देना therefore the difference between, uh, therefore the difference between final answer लिखना, therefore the difference between Panchgani and Chandrapur was 10 degree Celsius. ठीक है, ये था अपना क्वेश्चन नंबर फिफ्थ जो हमने एकदम अच्छे से देख लिया। आई होप आपको practice set एकदम अच्छे से समझा देगा। इसमें से अपने टोटल क्या दिए गए थे अपने को, इसमें अपने को एक, अ, क्वेश्चन में क्या पूछा गया था कि आपको एक ग्राफ दिया गया है। कौन सा ग्राफ दिया गया है? ये आपको Bar Graph दिया गया है और आप इस ग्राफ को देख के ये पांचों के पांचों क्वेश्चन का आंसर हमें बताइए। तो ये कौन सा चीज का ग्राफ है? टेम्परेचर ग्राफ है। तो टेम्परेचर में तो हम सबसे पहले तो ग्राफ में क्या इंपॉर्टेंट होता है कि एक्सिस होती है। तो एक एक्स एक्सिस होती है और एक वाई एक्सिस होती है। तो एक्स एक्सिस क्या डिनोट कर रहा था अपने को? सिटीज का नाम डिनोट कर रहा था, और वाई एक्सिस क्या कर रहा था? उसी के बिहाफ पे कितना टेम्परेचर है। तो पहला क्या है? पंचगनी। पंचगनी में कितना टेम्परेचर हुआ अपना? 25 डिग्री। पुणे में कितना टेम्परेचर है? 30 डिग्री। चंद्रपुर में कितना टेम्परेचर है? 35 डिग्री। नासिक में कितना टेम्परेचर है? 25। माथेरान में कितना है? 25। नासिक में कितना है? 30 डिग्री। तो हमने लिख लिया ऑन वाई एक्सिस 1 यूनिट, और तो हमें टेम्परेचर मालूम पड़ गया। और स्केल इंपॉर्टेंट होता है, ये स्केल बताता है कि ये जो, ये जो अपना एक बॉक्स होता है कितने सेंटीमीटर का होता है? 1 सेंटीमीटर का है। अगर मैं ये लिख, यहाँ ये लिख दिया रहता कि on Y axis 1 centimetre is equal to 10 degree, तो मेरे को कितने का डिफरेंस लेना पड़ता? 10 10 का डिफरेंस लेना पड़ता। तो यहाँ पर अभी कितने का डिफरेंस है? 5 का, 5 है ना, तो 5 का डिफरेंस आना चाहिए। तो देखो 5, 5 प्लस 5 10, 10 प्लस 5 15, तो 5 5 डिग्री से क्या, क्या हो रहा है? डिफरेंस आ रहा है, मतलब बढ़ रहा है वो टेम्परेचर। अगर इधर में 10 लिखा रहता तो कितने का डिफरेंस होता? 0 से 10, फिर 20 आता, फिर 30 आता। ठीक है, तो ये आप स्केल बहुत इंपॉर्टेंट होता है। हाँ, इसके आगे का practice set 19 सॉल्व करेंगे तो हमें एकदम अच्छे से क्लियर हो जाएगा। तो हम चलो इसमें फिर हमें 5 क्वेश्चन पूछा गया था। तो पहला क्वेश्चन क्या पूछा था? What data is shown on the vertical line and on horizontal line. तो हमें पता है कि वर्टिकल लाइन मतलब सीधी लाइन, खड़ी लाइन, और हॉरिजॉन्टल लाइन मतलब लेटी हुई लाइन, लाइन। ठीक है, तो वर्टिकल लाइन क्या शो, शो कर रहा है? टेम्परेचर शो कर रहा है। The temperature of the cities are shown on the vertical line and the name of the cities are shown on the horizontal line. ठीक है, ये वर्टिकल लाइन पे नाम ऑफ द टेम्परेचर और हॉरिजॉन्टल लाइन पे क्या है? Name of the city show कर रहा है। ठीक है, और क्वेश्चन नंबर 2 क्या कर रहा है? Which city has the highest temperature. कौन सी सिटी का सबसे ज्यादा टेम्परेचर है? तो हम ग्राफ में देखेंगे कि सबसे ऊँचा Bar Graph कौन सी सिटी का दिख रहा है। तो हमें सबसे ऊँचा Bar Graph कौन सी सिटी का दिखा? ये दिखा चंद्रपुर का। तो हम क्या बोल देंगे? Chandrapur had the highest temperature. ठीक है, अपने को सिटी का केवल नाम पूछा गया था, तो हमने क्या कर दिया, सिटी का नाम लिख दिया। अब थर्ड क्वेश्चन क्या पूछा गया हमें कि which city had a equal maximum temperature. तो आप देखो पूरे Bar Graph में कौन से जो सिटी है जिसका टेम्परेचर इक्वल है, एक तो हमें पंचगनी और माथेरन दिख गया। तो पंचगनी और माथेरन का देखो टेम्परेचर क्या है, इक्वल है। तो और, और, और एक बात, पुणे और नासिक का भी टेम्परेचर इक्वल है, तो हमें इसमें दो आंसर आ गए। तो हम क्या लिख देंगे, cities having equal and maximum temperature were, first में लिख देना पंचगनी एंड माथेरन और सेकंड में लिख देना पुणे एंड नासिक, और उसके सामने जो भी उसका कॉमन टेम्परेचर है डिनोट कर देना वहां पर। और क्वेश्चन नंबर फोर्थ क्या है, which city had a maximum, maximum temperature of thirty degree. तो देखो इस सब में थर्टी डिग्री किसका टेम्परेचर है, हाँ थर्टी डिग्री पे तो दो टेम्परेचर है, एक तो पुणे में भी है और एक नासिक में भी, तो हम दोनों डिनोट कर देंगे। Pune and Nashik had the maximum temperature of thirty degree Celsius. अब हम क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देख लेते हैं, what is the difference between the maximum temperature of Panchgani and Chandrapur. तो पंचगनी और चंद्रपुर में क्या है, डिफरेंस पूछा गया। डिफरेंस का मतलब होता है अंतर। तो हम क्या करेंगे, दोनों का टेम्परेचर लिख देंगे। The maximum temperature of Panchgani was 25 degree and the maximum temperature of Chandrapur was 35 degree. Therefore the difference between, तो हम क्या करेंगे, दोनों का माइनस कर लेंगे। Therefore the difference in the temperature of these two cities were 35 minus 25, that is equal to 10 degree. Therefore the difference between Panchgani and Chandrapur was 10 degree Celsius. I hope आपको practice set 18 एकदम अच्छे से समझ में आ गया रहेगा। फ्रेंड्स, आपकी, आपको कैसे लगा वीडियो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। आपकी कोई भी क्वेरी हो तो आप मुझे प्लीज़ कमेंट सेक्शन में बताइए। फ्रेंड्स, कैसे लगा आपको video? Okay, bye, thank you very much for listening.